डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Ultrasound Promoted Esterification, यानी हम एस्टर्स बनाएँगे, एस्टर्स बनाएँगे with the help of ultrasound radiations. यानी यहाँ पे जो एनर्जी सोर्स इस्तेमाल करेंगे हम, वो एनर्जी सोर्स होगा अल्ट्रासाउंड रेडिएशंस। समझ में आया? अल्ट्रासाउंड रेडिएशंस अप्लाई करना, इसको हम और एक नाम कहते हैं सोनिकेशन। सोनिकेशन समझ में आया? अल्ट्रासाउंड रेडिएशंस के बारे में आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। इनको अगर हम यूज करेंगे for the preparation of esters, that is called ultrasound promoted esterification. अब सबसे पहले हम देखेंगे एस्टेरिफिकेशन होता क्या है। देखो, एस्टेरिफिकेशन का मतलब रहता है कन्वर्जन ऑफ, ऑफ एसिड, और कौन सा acid? Carboxylic acid, carboxylic acid into ester. यानी कार्बोक्सिलिक एसिड को एस्टर में कन्वर्ट करने को हम कहते हैं एस्टेरिफिकेशन। या मैं ऐसे बताऊंगा, अगर हम कार्बोक्सिलिक एसिड लेंगे जनरली आर सी ओ एच, इसका रिएक्शन अगर हम अल्कोहल के साथ में लगाएंगे, ठीक, तो ये रिएक्शन होने के बाद में, अब किस तरह करते हैं मैं बताऊंगा, होने के बाद में यहां से वाटर मॉलिक्यूल लॉस हो जाता है और ये बनाता है R C O O R prime या आर डैश, जिसको आप लिखेंगे। तो यहां से निकला क्या? निकलता यहां से एक तो ये हाइड्रोजन और यहां से ओ एच ग्रुप, समझ में आया ना? यानी यहां से वाटर निकलता है, यानी हमें वाटर निकालना है, यहां पे हमें डिहाइड्रेशन करनी है, ठीक है, रिमूवल ऑफ वाटर करना, तो हमें इसको हीट भी करना पड़ेगा, एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है। और इसके लिए जो कैटलिस्ट यूज किए जाते हैं उसमें सबसे जो अहम कैटलिस्ट है, सबसे जो मशहूर कैटलिस्ट है वो है sulphuric acid, H two S O four. H two S O four एक तो इसको कैटलाइज भी करता है और ये जो H two S O four है ये है डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी है, समझ में आया ना। इसके अलावा और भी कैटलिस्ट यूज किए जाते हैं, जैसे पैरा टॉलवीन सल्फोनिक एसिड, एसिड, ठीक है। इस तरह से पैराटॉलिन सल्फोनिल क्लोराइड है या फिर पॉलीफॉस्फोरिक एसिड है, पॉलीफॉस्फोरिक एसिड पीपीए, ठीक है। इस तरह से टॉसाइल क्लोराइड है। ये सब चीजें हम यूज करते हैं एज कैटलिस्ट एस्टेरिफिकेशन के लिए। लेकिन ये जो एस्टेरिफिकेशन है ये एक जनरल सी एस्टेरिफिकेशन, ये अंडर कन्वेंशनल कंडीशंस करते हैं। इस एस्टेरिफिकेशन में बहुत सारा टाइम लगता है, यानी ये टाइम कंज्यूमिंग रिएक्शन है, ठीक, और इसमें यील्ड भी बहुत कम आता है। क्लियर? मैं फिर से दोहराता हूं, ये कन्वेंशनल कंडीशंस में जो हम एस्टेरिफिकेशन करते हैं इसमें एक तो यील्ड कम आती है, मैं कहूँगा लो यील्ड, टाइम ज़्यादा लगता है और इसमें हाई टेम्परेचर देना पड़ता है, ठीक है। अब अगर हम यही रिएक्शन, यही एस्टेरिफिकेशन अंडर ultrasound radiations करेंगे, जिसे हम कहेंगे ultrasound promoted esterification, तो वहां पे क्या होगा, आप कोई कार्बोक्सिलिक एसिड ले लो, कोई भी अल्कोहल ले लो, जनरल सा अल्कोहल, ठीक है, और इसको आप रूम टेम्परेचर पे ले लो और ultrasound रेडिएशंस दे दो। ultrasound रेडिएशंस, ये ultrasound रेडिएशंस का सिंबल है, ठीक है। ये रिएक्शन तुरंत हो जाती है, फास्ट हो जाती है एट रूम टेम्परेचर, और ये बनाता है R C double bond O O R prime. ये आर प्राइम मैंने इसलिए लिखा ताकि हम समझ सकें कि ये आर और ये आर, ये एसिड का आर है और ये अल्कोहल का आर है, यानी अल्कोहल का आर इस तरफ जुड़ जाता है, समझ में आया ना, यानी यहाँ से ओ एच निकल जाता है और ये आर जुड़ जाता है, राइट। ओ एच और ये एच निकल क्या बनाते हैं, वाटर। ये रिएक्शन वेरी फास्ट है, इसको हम कहते हैं ultrasound promoted reaction. याद रखना, एस्टरिफिकेशन रिएक्शन जो रहता है उसमें हम एक एसिड मिलाते हैं और एक अल्कोहल मिलाते हैं, उन दोनों की जो कॉम्बिनेशन है उससे हमें एस्टर बनता है, उसको हम कहते हैं एस्टरिफिकेशन रिएक्शन, यानी reaction of carboxylic acid and an alcohol to form ester is called esterification reaction. और ये अगर हम ultrasound रेडिएशन की प्रेजेंस में करेंगे, यानी इनके ऊपर अगर हम ultrasound रेडिएशंस डाल के ये रिएक्शन करते हैं, तब हम बोलेंगे इसको ultrasound promoted esterification, ठीक है। और ultrasound रेडिएशंस का क्या काम है, एनर्जी प्रोवाइड करना। और आप सबको मालूम है कि ये यूनिफॉर्मली एनर्जी प्रोवाइड करता है, यानी पूरी रिएक्शन में ये एनर्जी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, क्लियर, एट लो टेम्परेचर। तो I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कि ultrasound promote esterification क्या होता है, क्लियर। आप कोई भी अल्कोहल ले लो, कोई भी एसिड ले लो, उसका आप यहाँ पे ultrasound promoted sorry ultrasound radiation दे दो उसको, वो एस्टर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये रिएक्शन भी in presence of H two S O four होता है, H two S O four acts as catalyst, clear. तो आज के लिए इतना ही।